देखिए क्या टॉपिक का नाम रखा गया, Man--Rain problem या Woman--Umbrella problem कहा जाता है। अब देखो कितना जाती है कि साला बारिश होगी तो कौन निकलेगा, आदमी, औरतें निकलेंगी तो वो umbrella लेके निकलेंगे, वो नहीं बारिश निकल सकती है भाई, Man--Umbrella problem होती। तो कहने का मक-, मतलब ये है कि अगर मान लिया आप ग्राउंड पे खड़े हुए हैं और बारिश हो रही है, मैं जरा देखिए हम एक केस डिस्कस करते हैं, फर्स्ट केस डिस्कस कर रहे हैं। देखिए मान लिया बरसात हो रही है तो बरसात तो नीचे की तरफ होगी, उसमें डायरेक्शन सोचने की जरूरत है क्या? तो हमने कहा मान लिया बारिश इस प्रकार से नीचे की ओर हो रही है, ठीक है, और बारिश की स्पीड है we are, ठीक है। जो बारिश की स्पीड हमने ली है ये किसके रेस्पेक्ट में ली होगी, हम ग्राउंड के रेस्पेक्ट में ली होगी। और यहाँ ग्राउंड पे एक आदमी जो है खड़ा हुआ है, आदमी ज़्यादा ऐसे बनाए जाते हैं, आदमी ये खड़ा हुआ है, ठीक है, क्या बात, मुँह थोड़ा से, अरे चलो ऐसे झांक रहा होगा, ये इसके हाथ वाथ है, ठीक है। और वेलोसिटी इसकी कितनी है, खड़ा हुआ है तो यानी वेलोसिटी जीरो है। किसकी वेलोसिटी, वेलोसिटी ऑफ मैन, वो जो है जीरो है, ठीक है। तो इस अगर ये रेन को देख रहा है तो रेन इसको किस डायरेक्शन में आती हुई नजर आएगी, यानी हमको निकालना क्या है, वेलोसिटी ऑफ रेन निकालना है, किसके रेस्पेक्ट में, विद रेस्पेक्ट टू एम, ठीक है। तो ये लिखा होता है, इसको क्या पढ़ा जाता है, किसकी वेलोसिटी निकाल रहे हैं, रेन की, किसके रेस्पेक्ट में, मैन की। कौन देख रहा है, मैन देख रहा है। तो फॉर्मूला क्या बताया गया है, velocity of rain minus velocity of man. अगर मैं डायरेक्शन की बात करूं तो भाई ये मान लिया इस डा-, ये डायरेक्शन एक्स एक्सिस का है, है ना, तो ये आई कैप इधर डायरेक्शन का यूनिट वेक्टर होता है और ये वाई एक्सिस होती है। अगर मैं एक्स वाई एक्सिस ऐसे ड्रा कर लूँ तो एक्स डायरेक्शन में आई कैप होता है और वाई डायरेक्शन में जे कैप होता है। तो अगर मैं मान लेता हूँ वेलोसिटी ऑफ रेन यहाँ पर वी मान लेता हूँ, तो वेलोसिटी रेन की किधर की ओर हो रही है, डाउनवर्ड डायरेक्शन में। अगर वेक्टर फॉर्म में लिखना चाहें तो कैसे लिखेंगे, माइनस वी जे कैप लिखेंगे, नहीं लिखेंगे। और ये velocity of rain with respect to man है और मैन की तो जीरो ही है, ठीक है। तो देखिए एक्चुअली में बारिश हो किधर रही है, बारिश जो हो रही है वो minus V J cap direction में हो रही है, और मैन को किधर दिखाई पड़ रही है, उधर ही दिखाई पड़ रही है। क्यों? क्योंकि वो रेस्ट में है, सिंपल सी बात है। तो यानी कि उसको ये वेलोसिटी ऑफ रेन दिखाई पड़ेगी जिस डायरेक्शन में हो रही है, वर्टिकली डाउनवर्ड। यानी अगर वो रेन से बचना चाहता है और छाता लगाना चाहता है, अब हम मैन को ही umbrella पहनाएंगे, Women को नहीं पहनाएंगे। तो तुमको बारिश में निकलना नहीं है, बारिश में निकलना है मैन को, तो काहे को तुमको छाता पहना दिया। तो ये छाता बिल्कुल वर्टिकली ऐसे लगाएगा अपने, ऐसे बनता ना छाता, अरे ठीक है छाता लगा लिया, तो ऐसे छाता लगा लेगा, ये ऐसे पकड़ लेगा हाथ में, ठीक। समझ में आ गई बात। पहला केस हल्का सा रफली नोट कर लीजिए बस केवल समझने के लिए, अगर न्यूमेरिकल आए तो आप लगा लें, नोट करिए इसको। अब सेकंड केस में हम लेके चल रहे हैं कि मैन इज आल्सो मूविंग। क्या है, man is also moving, man is moving.
Man is also moving और बारिश होइंग, तो जब बारिश होइंग मैन इज मूविंग, तो इन विच डायरेक्शन umbrella पकड़िंग, ये आपको निकालना है कि वो किस डायरेक्शन में umbrella को पकड़ेगा। ठीक है, अब प्रैक्टिकली अपने आप समझ में आएगा। पहले हम वेक्टर के फॉर्म में नहीं बताएंगे, हम आपको बताएंगे वेक्टर फॉर्म में, आई जे के यूज़ नहीं कर रहे हैं। देखिए हमने माना कि ये रेन की वेलोसिटी है डाउनवर्ड डायरेक्शन में, ज़रा ध्यान से समझिएगा, ठीक है। तो अगर आदमी खड़ा होता तो छाते को सीधे पकड़ता कि उसको बारिश जो दिखाई पड़ती है वो सीधे दिखाई पड़ती है, और आदमी इस डायरेक्शन में जा रहा है, वेलोसिटी ऑफ मैन इस डायरेक्शन में है, ठीक है। तो आपको निकालना पड़ेगा पहले velocity of rain with respect to man. Formula क्या होता है? Velocity of rain minus velocity of man, ये फॉर्मूला होता है ना, है? तो हम इस वेक्टर, भाई देखिए सुनिए ध्यान से, यानी कि रेन की वेलोसिटी मैन के रेस्पेक्ट में चेंज हो गई, ये वैल्यू आ रही है ना, तो रेन की वेलोसिटी है मैन की, दोनों को मिला के इतनी वेलोसिटी उसको दिखाई पड़ रही है। तो जो डायरेक्शन इस वेलोसिटी की होगी उसी डायरेक्शन में उसको छाता उसके अपोजिट पकड़ना पड़ेगा, नहीं समझे? अब इसको डायग्राम्स के हिसाब से समझ लेते हैं, फिर मैथमेटिकली समझ लेते हैं। देखिए दो वेक्टर को माइनस करने का तरीका क्या होता है, पहले एक वेक्टर को खींचते हैं। हमने आपको बताया था कि अगर ये एक वेक्टर ये ए है, हॉरिजॉन्टल है मान लिया, और एक वेक्टर बी वर्टिकल है, और आपको ए माइनस बी निकालना है, तो क्या तरीका बताया गया था? पहले ए खींच दीजिए, फिर जहां से ए की हेड खत्म होती है वहां की बी की टेल जोड़ के और डाउनवर्ड अपोजिट करना पड़ेगा ना, और ये रिजल्टेंट आएगा, ये बताया गया था ना। बस इसी कॉन्सेप्ट को यहाँ लगाते हैं। देखिए पहले किसको खींचेंगे आप? रेन की वेलोसिटी को। तो रेन का मोशन ऐसे दिखा दिया आपने, नहीं समझे? अब जहां से रेन की वेलोसिटी का हेड खत्म होता है वहां से मैन का टेल स्टार्ट होगा। मैन का टेल ये है, टेल ये हो गया, मैन किधर जा रहा है? इधर जा रहा है, और करना निगेटिव तो क्या करेंगे हम? इधर करेंगे, तो ये माइनस वी एम हो गया, ठीक है। तो ये रिजल्टेंट आया कि नहीं आया? यही तो रिजल्टेंट आपको velocity of rain with respect to man है, यानी उसके ऊपर जो पानी गिरेगा उसकी डायरेक्शन क्या होगी? ये होगी। तो अगर वो चाहता है कि इस इस रेन से बचने के लिए, तो बिल्कुल इसके सीध में उसको यहाँ पर छाता को लगाना पड़ेगा, नहीं लगाना पड़ेगा। तो ये आपसे पूछता है कि भाई किस डायरेक्शन में छाते को उसे लगाना पड़ेगा, ठीक है। अच्छा, डायरेक्शन निकालने के लिए क्या करें? देखिए ध्यान से, हमने कहा अब या तो वर्टिकल से एंगल निकाल लो या तो हॉरिजॉन्टल से एंगल निकाल लो। मतलब दो तरीके समझ सकते हैं कि ऐसे छाता पकड़े था पहले, भाई मान लेते हैं कि पहले छाता को कैसे लगाया था, ऐसे लगाया था ना अल्फा, तो अब जब जब चलना शुरू कर दे, कब लगाया था? जब वो रुका हुआ था। और जब चलने लगा तो रेन, पहले रेन इधर आ रही थी ना जब रुका हुआ था, अब वो जब चलने लगा तो रेन इधर आने लगी, तो यानी अब उसको वर्टिकल से ऐसे झुकाना पड़ेगा। मतलब देखिए दो तरीके से, बारिश नहीं हो रही है, आदमी चल रहा है, बारिश होने लगी, तो अभी लगाए नहीं है ना, अभी तो निकालेगा छाता, ऐसे हॉरिजॉन्टल से ऐसे उठाएगा, या अब पहले से लगाए है तो वर्टिकल से झुकाएगा। तो आपसे पूछ क्या रहा है ये ध्यान रखिएगा कि आपसे ये पूछ रहा है कि वर्टिकल से छाती को कितने एंगल से लगाएगा या हॉरिजॉन्टल से कितना लगाएगा, दोनों का मतलब वही है। तो यानी ये एंगल भी अल्फा हो जाएगा ना, नहीं हो जाएगा, तो निकाल लो अल्फा। तो टेन अल्फा क्या होगा, परपेंडिकुलर अपान बेस, केवल आपको उसका मैग्नीट्यूड लेना है, तो V M upon V R, ये V M upon V R. तो इस प्रकार से हमको निकालना पड़ेगा कि इतने एंगल से ये। अब आप कहेंगे ये बताइए कि अगर हॉरिजॉन्टल से पूछेंगे तो, अरे तो उसमें क्या दिक्कत है भाई, अगर हॉरिजॉन्टल से पूछ रहा है और ये मान लिया बीटा आपको निकालना है तो we are upon V M है, बोले हमको ये वाला फॉर्मूला नहीं मालूम हो तो अरे मत याद करो, अगर ये थर्टी डिग्री आएगा तो अल्टीमेटली ये कितना हो जाएगा, सिक्सटी, वैसे निकल आएगा। तरीका समझ में आया नहीं आया? अब नोट करिए, फिर एक न्यूमेरिकल डिस्कस किया जाए इसी का, नोट करिए। <clears throat> अब मैं एक एग्जाम्पल लेता हूँ, एक दो एग्जाम्पल ले लेते हैं, बात समझ में कुछ और आ जाएगी। हम हॉरिजॉन्टल को एक्स एक्सिस मानते हैं, वर्टिकल को वाई मानते हैं, ठीक है। तो जैसे इन्होंने कहा कि man is moving with speed three metre per second, यानी यहाँ पर दी है speed of man, speed of man कितना दिया हुआ है, थ्री मीटर पर सेकेंड। अब देखिए ये हम मान के चल रहे हैं कि मैन पॉजिटिव एक्स एक्सिस के डायरेक्शन में चल रहा है, ये हम मान के चल रहे हैं, दिया नहीं गया है, अदरवाइज क्वेश्चन में दिया होगा ईस्ट नॉर्थ कुछ भी दिया होगा ना। तो यानी कि अगर हम वेलोसिटी ऑफ मैन निकालना चाहें तो हम क्या ले सकते हैं, थ्री आई कैप लिख सकते हैं ना। और कह रहे हैं कि वेलोसिटी ऑफ अगर हम रेन ले लें, मान लेते हैं four metre per second, speed of rain, speed of rain ले लें फोर मीटर पर सेकेंड। तो ये अंडरस्टूड है ना कि रेन भाई नीचे ही क्यों गिरेगी ना, पूरे ऊपर जा रही हो तो <laughs> कैसे ऊपर जा रही होगा, बादल को नीचे से फुसफुसा दोगे। तो वेलोसिटी ऑफ रेन क्या हो गई, वेलोसिटी ऑफ रेन कितना हो गया, माइनस का फोर जे कैप, ठीक है। और आपको निकालना है कि relative velocity of rain with respect to man. मैं रेन की वेलोसिटी को कौन देखेगा, उल्टा थोड़ी आएगा, man with respect to rain नहीं आ सकता है, क्यों? रेन पे माले भगवान बैठे हैं, इंद्र देवता, ये रेन को मैन किस स्पीड से आता हुआ नजर आएगा, तो ऐसे नहीं आते ना क्वेश्चन। तो अगर आपको निकालना है velocity of rain with respect to man, ऐसे लिखा जाता है ना, तो क्या फॉर्मूला बताया गया, velocity of rain minus velocity of man, यानी कि माइनस Four J minus three I cap. तो ये उसको वेलोसिटी नजर आएगी, ठीक है। अब जरा प्रैक्टिकली समझा जाए। देखो ये हमने एक्स वाई एक्सिस खींच दिया है ना, तो यानी कि मैन, इसकी हम मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है। रेन किधर की ओर जा रही है, यानी रेन इधर की ओर जा रही है, माइनस का थ्री आई फोर है, माइनस का फोर जे कैप इधर जा रही है ना। अब देखिए जब मैं, जब आप, आप इधर की ओर जाएंगे आपको रेन अपोजिट हमेशा नजर आएगी, ठीक है। जैसे ये खड़े हुए हैं, मालिक खड़े हैं और आप इधर जा रहे हैं तो आपको लगेगा इसी स्पीड से पीछे चले गए, ठीक है। तो मैन की जो स्पीड आई है यहाँ पर, ये क्या आ रही है, माइनस का फोर जे थ्री, माइनस का थ्री आई कैप, निगेटिव में दिखाई मालूम हो रही है ना, ये तो यहाँ दिख रही है ना, हम थोड़ी कुछ कर रहे हैं, मैन तो उधर जा रहा है। तो रिजल्टेंट किधर जाएगा, इधर से कहीं जाएगा ना रिजल्टेंट। यही है velocity of rain with respect to man, यही है ना भाई। इन देखिए ये इन दोनों का वेक्टर है ना, इन दोनों का रिजल्टेंट है, इसका मतलब ये हुआ कि इन दोनों के बीच से कहीं जाएगा। तो इसकी डायरेक्शन क्या है, माइनस फोर जे नीचे की तरफ, इसकी डायरेक्शन क्या है, माइनस थ्री आई इधर की तरफ। तो जो ये रिजल्टिंग वैल्यू आई है वो यही तो आएगी यहाँ पर। तो अगर हम वी आर आर एम का मॉड निकालना चाहें तो कितना आएगा, अंडर रूट सिक्सटीन प्लस नाइन, यानी कि फाइव मीटर पर सेकेंड आएगा। नहीं समझे। अगर डायरेक्शन निकालना चाहें, डायरेक्शन क्या है रेन की है, तो अगर हम, अब आप वो तो आप जाने, अगर आपसे पूछ रहा है कि आप वर्टिकल से निकालो हॉरिजॉन्टल से निकालो तो एक अलग की बात है, अदरवाइज आप जो माने, आप मान लें कि भाई वो, अ, इस डायरेक्शन से मान लिया वो अल्फा एंगल बनाता है, ठीक है, ये वर्टिकल डायरेक्शन होती है ना ऐसे, ये वर्टिकल डायरेक्शन, ये अल्फा बनाता है, तो टेन अल्फा निकाल लो, उसके लिए आपको पैरेललोग्राम कंप्लीट करना पड़ेगा। तो टेन अल्फा क्या निकलेगा, परपेंडिकुलर ये हो जाएगा three upon four, three upon four, यानी alpha is equal to tan inverse three upon four हो जाएगा। यही ये अल्फा है। तो यानी रेन ऐसे आती हुई नजर आएगी ना उसको, तो उसको अगर छाता लगाना है तो इधर कहीं लगाएगा वो छाता, इधर बारिश गिर रही है, ऐसे छाता लगाए खड़ा होगा वो, ठीक है। तो ये वैल्यू कभी-कभी आती है। और थ्री अपान फोर एक बहुत ही नोन वैल्यू है, ये टेन थर्टी सेवन डिग्री की वैल्यू आती है, ये बहुत नोन वैल्यू है, ये समझ लीजिएगा, अल्फा बराबर थर्टी सेवन डिग्री। एस सी वर्मा में बहुत जगह इसका यूज हुआ है और डायरेक्ट लिखा गया है टेन थर्टी सेवन डिग्री की वैल्यू थ्री बाई फोर आ रही है। समझ में आ रहा है कि किस प्रकार से रेन होते वक्त कैसे अम्ब्रेला को उसे पकड़ना है, ठीक है, नोट करिए। न्यूमेरिकल ऐसे आते हैं, ध्यान रखिएगा।
अब आप ये भी कह सकते हैं कि हॉरिजॉन्टल से बीटा वन आता है, ऐसे ये भी निकाल सकते हैं, ये बीटा तो वो निकाल लो, वो तो आपकी मर्जी है ना, जैसे आप चाहे निकाल लीजिए, आप हॉरिजॉन्टल से लो या वर्टिकल से लो। लेकिन ज़्यादातर ये मान के चलते हैं कि भाई बारिश हुई, हमने ऐसे छाता लगाया, घर से निकले, हवा चल रही थी, या हम जब चले तो बारिश हमारे मुंह पे आने लगी तो हमने छाते को ऐसे झुका लिया। भाई घर से निकलने की बात नहीं, थोड़ी नहीं मालूम था कि बारिश कैसे आई हमारे मुँह पे। अब आप अगर बाइक चला रहे हैं तो रेन, अगर आप बाइक खड़ी किए हैं तो रेन सीधे गिरेगी, लेकिन चला रहे हैं तो मुंह, मुंह पे गिरती है ना, इस बिल्कुल सामने आग के ऊपर, इसका मतलब इधर की ओर आ रही लगता है ना आपको,
सर वो नीचे गिरेगा।
टेन थर्टी सेवन डिग्री। अब एक एग्जाम्पल और ले लेते हैं, ये एग्जाम्पल है मेन है और उसमें को अलग से कोई है, थोड़ी है। अब कह रहे हैं वेलोसिटी ऑफ रेन दिया है, शॉर्ट में लिख रहे हैं, वेलोसिटी ऑफ रेन दिया है फाइव मीटर पर सेकेंड। अब ये लिखने की जरूरत तो है नहीं कि डाउनवर्ड होगी, जरूरत है। और a car moves with the velocity of, velocity of car, car C मतलब कार, चोर भी लिख सकते हैं इसको, ट्वेल्व मीटर पर सेकेंड है। अब डायरेक्शन दिया होता तो ठीक, यानी हॉरिजॉन्टल चल रहा है, तो कहते हैं what is the velocity and direction of rain hitting car wind, wind screen, यानी velocity of, velocity and direction of rain, direction of rain hitting the wind, hitting the, क्या कहते हैं इसको, विंड स्क्रीन कहते हैं, wind screen of car, wind screen जो सामने वाला जो उसका शीशा होता है। <clears throat> देखिए ध्यान से, आप आई जे के लिखो चाहे जैसे लिखो, हम आई जे के नहीं लिख रहे हैं, लिख भी सकते हो नहीं भी लिख सकते हो। देखो ध्यान से, रेन की वेलोसिटी ये है ना नीचे की तरफ, जरा ध्यान से समझिएगा, वेलोसिटी ऑफ रेन इधर है। अगर कार खड़ी होती तो सीधे वर्टिकली डाउनवर्ड रेन उसके छत पे गिर रही होती, ठीक है। कार की स्पीड इस तरफ है, वेलोसिटी ऑफ कार, ठीक है। तो इसका मतलब आपको अब निकालना पड़ेगा velocity of rain, relative velocity of rain with respect to car या मैन, जो भी आप कहें, कार, ये निकालना पड़ेगा ना। तो क्या फॉर्मूला होता है? नहीं, हमने आई जे के नहीं माना है, ऐसे लिखे दे रहे हैं, आई जे के मान लें, चलिए आई जे के मान लो। तो वेलोसिटी ऑफ रेन को क्या मानेंगे, फाइव जे कैप निगेटिव, और वेलोसिटी ऑफ कार क्या मानेंगे, माइनस, नहीं सॉरी तो प्लस मानेंगे ना, क्यों माइनस क्यों मानेंगे, हम जब यहाँ रखेंगे तो माइनस मानेंगे ना। कार तो सॉरी रेन तो ऑलरेडी नीचे की तरफ आ रही है, कार तो उधर जा रही है ना। जब रिलेटिव मोशन लेंगे तब वो निगेटिव अपने आप आएगा, ट्वेल्व आई कैप। तो ये फॉर्मूला क्या होगा, वेलोसिटी ऑफ कार, वेलोसिटी क्या लिख रहा हूँ भाई, velocity of rain minus velocity of car. तो अब ये वेलोसिटी ऑफ रेन तो पहले से माइनस में थी ना, अब ये माइनस अपने आप आया है ना, हमने थोड़ी बनाया है, ये तो फॉर्मूले में आ गया। और वेलोसिटी ऑफ कार तो हम पॉजिटिव ही लिए थे ट्वेल्व आई कैप।
तो अगर हमको इसका रिजल्टिंग वेलोसिटी निकालनी हो तो क्या निकलेगा, अंडर रूट 25 प्लस 144, यानी कि 13 मीटर पर सेकेंड की रफ्तार से विंड स्क्रीन पे आकर के हवा टकराएगी। आप बाइक चलाइए, पानी धीमे बरस रहा है, आप बड़ी स्पीड चलाइए तो आप मुंह पे बहुत तेज आप जैसे लगता है बूंद पड़ रही है, क्योंकि आपकी वेलोसिटी जुड़ गई ना उसमें। ठीक है, अब किस डायरेक्शन में होगी, अब वेक्टर बनाना पड़ेगा आपको, नहीं भी बना सकते हैं लेकिन वेक्टर बनाना पड़ेगा। देखिए ये रेन की स्पीड है, रेन किधर की तरफ है, माइनस का फाइव जे कैप, ठीक है, और कार क्या किधर आ रहा है, माइनस का ट्वेल्व आई हो रहा है, और ऐसे आके हिट करेगी ना आपके उस पर, ये वर्टिकल से। भाई देखिए वर्टिकल से क्यों ले रहे हैं कि पहले बारिश किधर हो रही है, एक्चुअली वर्टिकल से हो रही है, तो वर्टिकल से अल्फा एंगल बनाते हुए बारिश आपकी विंड स्क्रीन पे गिरेगी। ये एंगल अल्फा हुआ ना, तो अगर हमको अल्फा निकालना है तो ऐसे यहाँ पर एक पैरेललोग्राम कंप्लीट करना पड़ेगा। ये वी आर एम था, वी आर सी था, तो टेन अल्फा क्या निकलेगा यहाँ पर, परपेंडिकुलर ये ट्वेल्व अपान बेस फाइव। वो डायरेक्शन माइनस से मतलब नहीं है, ठीक है, वो केवल माइनस डायरेक्शन के लिए होता है। तो यानी alpha is equal to tan inverse twelve by five. अब आप कहेंगे ये किसी स्टैंडर्ड एंगल की वैल्यू नहीं है, जी नहीं है, ऐसे याद कर लीजिए इसको। दूसरी तरीके से आप बता सकते हैं कि भाई वर्टिकल, देखिए अब ये आंसर आपका मैच नहीं करेगा। क्यों नहीं मैच करेगा? क्योंकि आपको वर्टिकल से नहीं है, आपकी कार ऐसे जा रही है, हॉरिजॉन्टल जा रही है ना, तो हर ये कार आपकी जा रही है ऐसे, है ना, ये कार है ना, तो आपको एक्चुअली ये एंगल पूछेंगे ज़्यादातर, बीटा। कार ऐसे जा रही है और ऐसे आके हिट कर रही है, तो कार से रेन क्या एंगल बना रही है, ये तो वर्टिकल से बना रही है। तो अगर बीटा निकालना हो तो टेन बीटा निकालो, उल्टा हो जाएगा, क्या हो जाएगा, फाइव बाई ट्वेल्व हो जाएगा। तो बीटा बराबर क्या हो जाएगा, tan inverse five by twelve. समझ में आई बात? तो इस प्रकार से आपको रेन, रेन Man problem हो गया। हमने कोई Women ली ही नहीं, हाँ, Women umbrella पकड़ी है, Women और बारिश में भीगी है मैन, तो हम umbrella मैन को ही पकड़ा दिए। ठीक है, नोट करिए। देखिए ये एन सी ई आर टी का है फोर पॉइंट वन टू, जरा ध्यान समझिएगा। लिखा है कि rain is falling vertically with the speed of thirty metre per second, यानी क्या दिया है, वेलोसिटी ऑफ रेन। तो वेलोसिटी ऑफ रेन दिया है thirty metre per second, vertical direction में है, तो इसमें आई कैप जे कैप अभी हम नहीं मान रहे हैं, फिर क्वेश्चन पूरा पढ़ने फिर बात करते हैं। लिखा है कि अब Women, हाँ अब यहाँ पर Women आ गई, लेकिन इसको <laughs> साइकिल चला दिया, पानी गिरेगा गिरेगा, या तो पीछे कोई मैन बैठेगा इनको छाता लगाने के लिए, या तो अकेले तुम तो लगा नहीं पाओगे। हाँ, अब आए हो क्वेश्चन पढ़ते हैं। अब women rides a bicycle with the speed of ten metre per second, यानी वेलोसिटी ऑफ Women ले लेते हैं, कितना है कि स्पीड है आपकी 10 मीटर पर सेकेंड, 10 मीटर। अब धीरे चल रही है, छाता लगा सकती हैं एक हाथ से, कोई ऐसी बात नहीं है। किधर है? इन ना, इन द नॉर्थ टू साउथ। अब एक प्रॉब्लम हमारी आ रही है, हम अगर डायग्राम यहाँ दिखाते हैं ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ, इधर देखिए पहले, अगर ऐसे दिखाते हैं और वीमेन को साउथ से नॉर्थ से साउथ को ले जाते हैं तो बरसात कैसे कराएँ हम उसमें? ज़रा ध्यान सुनिएगा, नहीं करा सकते ना। नहीं देखो, आप ग्राउंड पे खड़े हो तब तो आपको ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ ऐसे खड़े हो जाओ, पानी ऊपर से गिर जाएगा। लेकिन हम इसमें कैसे थ्री डी बनाएं? तो हम क्या करेंगे कि हमारी मजबूरी ये होगी कि हम फिलहाल ये दिखाएंगे नॉर्थ साउथ, ठीक है, और बरसात को ऊपर से ऐसे कराएंगे, ऐसे बारिश होगी जा करके, चलेगा ना। तो ये वेलोसिटी ऑफ रेन है और जो वीमेन है वो किधर जा रही है? नॉर्थ से साउथ की तरफ, तो ये वेलोसिटी ऑफ वीमेन है, दिख गई, ठीक है। अब कह क्या रहे हैं, what is the relative velocity of rain with respect to women. Relative velocity of rain with respect to women चाहिए, तो पहले तो हम निकाल लेते हैं डायरेक्शन, क्योंकि हमने एक्स वाई जेड मान लेते हैं इसको, एक्स एक्सिस को वाई एक्सिस मान सकते हैं, एक्स एक्स डैश और वाई वाई डैश। तो अगर वेलोसिटी ऑफ रेन हम वेक्टर फॉर्म में लिखना चाहें तो क्या लिखेंगे आप? माइनस का थर्टी जे कैप, और वेलोसिटी ऑफ वीमेन लिखना चाहें तो क्या लिखेंगे? इधर आ रही है मैडम, तो माइनस का टेन आई कैप है, इधर आ रही ना साउथ डायरेक्शन में। तो आपको निकालना है relative velocity of rain with respect to the women, यानी velocity of rain with respect to women निकालना है तो क्या होगा? Velocity of rain minus velocity of women. Velocity of rain कितना है? माइनस का थर्टी जे और माइनस ये हो जाएगा प्लस का टेन आई आई कैप।
सही बात सर मतलब अगर बी आर ऊपर है मतलब
हम्म, ऊपर कैसे होगा भाई? बारिश की तरफ देखिए। अब देखिए प्रॉब्लम थ्री डी डायग्राम हम यहाँ कैसे बनाएं भाई? आप जैसे ग्राउंड पे खड़े हैं, इधर देखिए, तो आपको ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ सब मिल रहा है, बारिश ऊपर से हो भी रही है, लेकिन इसमें हम क्या करें? अगर हम ईस्ट वेस्ट इसको बनाते हैं और वीमेन को ऐसे चलाते हैं तो बारिश ऊपर से कैसे ऐसे बरसाएं इसको? नहीं, बहुत लोग जो आर्टिस्ट टाइप के होते हैं वो तो बना लेते हैं। जैसे आपने देखा होगा कि बहुत लोग ग्राउंड पे कुआं बना देते हैं, ऐसा बनाएंगे जैसे कुआं बना हुआ है, थ्री डी डायग्राम नहीं होता, थ्री डी एलिमेंट वो हमारी वैसे भी डायग्राम गड़बड़ है। तो हमने फिलहाल इसको नॉर्थ साउथ मान लिया है और ये वर्टिकल मान लिया है, यानी वाई एक्सिस के अलांग पानी को गिरा दिया है, एक्स एक्सिस के अलांग वीमेन को चला दिया है। तो ये velocity of rain with respect to women आ गया। यानी कि अगर इसकी हम वैल्यू निकालना चाहें, इसका मॉड वैल्यू कितना आएगा? अंडर रूट कितना आएगा? माइनस थर्टी का स्क्वायर प्लस टेन का स्क्वायर, बोले तो थर्टी का स्क्वायर बोले तो ये वैल्यू यही है ना, थर्टी और टेन आएगा ना, तो ये नाइन हंड्रेड आएगा और ये आपका हंड्रेड आएगा, यानी कि वन थाउजेंड आएगा, अंडर रूट वन थाउजेंड, यानी कि ten under root ten metre per second, ये उसको वेलोसिटी नज़र आएगी। ठीक है, टेन रूट, ठीक है, पहले नोट करिए फिर बात किया जाए। तो डायग्राम के हिसाब से देखो ये आपका माइनस वी डब्ल्यू हो जाएगा, नहीं होगा, ये माइनस वी डब्ल्यू होगा ना, तो ये माइनस वी डब्ल्यू और ये आपका है वी आर माइनस का, नी-, नीचे तरफ है ना, ऑलरेडी माइनस में वैल्यू आ रही है, है ना। तो यानी कि रिजल्टिंग जो वेलोसिटी होगी वो इसके बीच से जाएगी ना, तो ये velocity of rain with respect to women है ना, तो यानी कि बरसात उसको कैसे नजर आएगी, इधर इधर डायरेक्शन में, मतलब ये वाली लाइन यही है ना, ये लाइन, तो यानी कि यहाँ कहीं उसको छाते को लगाना पड़ेगा, ऐसे बारिश होगी जा करके। तो हम मान लेते हैं कि वर्टिकल से अल्फा एंगल पर वो छाते को लगाएगी, तो अगर वर्टिकल से अल्फा लगाएंगे इधर देखिए तो ये भी तो अल्फा आएगा, तो अब अल्फा कैसे निकालें, इसको हम ऐसे एक पैरेललोग्राम कंप्लीट कर दें। तो क्वेश्चन ये पूछ रहा है कि what is the direction in which she should hold the umbrella to protect herself from the rain. Umbrella को उसकी डायरेक्शन में करें तो आप कहेंगे सपोज करिए कि रेन की डायरेक्शन से अल्फा, रेन को वर्टिकल माना गया है ना भाई, आप जब ग्राउंड पे चल रहे हो साइकिल से तो बोले हम कहे चल रहे हैं, वीमेन चल रही है ना, वीमेन ही चल रही है, तो उसको तो ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ वो सब दिखाई पड़ेगा ना। तो हमने कहा कि सपोज करिए कि रेन की डायरेक्शन से वो अल्फा एंगल बनाते हुए umbrella को होल्ड करेगी, तो टेन अल्फा कैसे निकलेगा, tan alpha is equal to, ये आपकी हो गई टेन, टेन है ना ये, और ये हो गई आपकी थर्टी, तो टेन अपान थर्टी, तो alpha is equal to tan inverse one upon three. अब एग्जैक्ट एंगल इसका अगर एग्जाम में दिया हुआ तो ठीक है, अब अगर एन सी ई आर टी ने दे दिया इतने डिग्री इतने मिनट, अब आंसर से इसमें दिया है अठारह डिग्री छब्बीस मिनट, ये आपको नहीं मालूम, अठारह डिग्री थर्टी थ्री सेकेंड शायद दिया है, थर्टी थ्री मिनट या ट्वेंटी सिक्स मिनट दिया है, तो वो आपने लिखिएगा ना, ये वैल्यू आपको नहीं मालूम। या तो आपको वैल्यू देंगे वो, देखो tan theta three by five एक स्टैंडर्ड वैल्यू होती है, वो तो याद रखिएगा, लेकिन ये कोई स्टैंडर्ड वैल्यू नहीं है, आप टेन इनवर्स के रूप में लिख सकते हैं। तो रेन Man--Rain Man और Woman--Umbrella, हमने भाई पहले तो मैन को ही umbrella पकड़ाया था, अब वो एक क्वेश्चन में Women को भी निकाल दिया था, हमने क्वेश्चन ले लिया और नहीं लिया था हमने क्वेश्चन, समझ में आ गया बात, ठीक है, तो ओके।